एक ऐसा अभिनेता जिसने हिंदे सिनमा में खलनाईकों की घिसी पिटी लकीर से पड़ी लकीर खीच कर नायक के बराबर की लोप्रियता खलनायक को भी दिलाने की शुरुआत करती दोस्तों हिंदे सिनमा के कुछ किरदार ऐसे हैं जो सदियों तक दर्शकों के जिहन में जिन्दार रहेंगे रिष्टे में तो हम तुमारे बाब होते हैं जहां एक तरफ फिल्म शूले में अमजद खान के द्वारा निभाया गया गबर सिंग का किरदार यादकार है तो वहीं फिल्म मेरा गाउं मेरा देश में डाकु जबर सिंग के किरदार भी अमर है जिसे सदियों तक भुलाया नहीं जा सकता है इस अभिनेता के चलते हैं क्योंकि इस अभिनेता ने इस किरदार को यादकार बना दिया दोस्तों ये वो दौर था जब गठीले बदन वाले धरमेंदर मासून मुसकान वाले राजिश खना और जंपिंग जैक कहे जाने वाले जीतेंदर अपने करियर के चरम पे थे सत्रोगन सिना जैसे रोवीले आवाज वाले खलनायक भी नायक बनने के तरफ बढ़ चले थे और उधर गुलजार भी तैयारी कर रहे थी सन 1971 में अपनी फिल्म मेरे अपने की जिसमें गुलजार साहब ने दो खलनायकों को एक साथ परदी पे उतार कर एक प्रियोग किया जो अत्यम्त सफल रहा दोस्तों श्याम आए तो कह देना च्छेनू आया था और इसके जवाब में विनोद खन्ना का डायलोग और इसी फिल्म में विनोद खन्ना पर फिल्माया ये गाना ने इस फिल्म के साथ विनोद खन्ना को भी चमका दिया सत्तर के दशक में एकी तरह के किरदार निभाते खलनायकों के भी जब जबर सिंग जैसे कद काठी और रौविले आवाज वाले डाकूने खलनायक के रूप में एंट्री ली तो दर्शकों ने उन्हें हाथो हाथ ले लिया युवा जबर सिंग की आवाज में ठसक और फिल्म के बाके नायक धरमेंद्र को बराबरी का टकर देता खलनायक दर्शकों के दिलों में इस फिल्म से उतर गया दोस्तों इस फिल्म में धरमेंद्र ने खुद जबर सिंग का रोल निभाने वाले अभिनेता के बारे में कहा था कि इतना खूबसूरत जवान हमने पहले कभी नहीं देखा था ये प्रसंसा इस बाकी नौजवान के लिए बहुत बड़ी बात थी फिर तो फिल्म निर्माता निर्दिसक इस नए हैंडसम खलनायक पर केंद्रित कर फिल्म निर्मान करने लगे फिल्म कच्चे धागी का कंदे में बंदूक लटकाए अभिनेता को शायद ही उस दौर के दर्शक भूले होंगे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सत्तर और असी के दशक के सुपर हीरो विनोद खन्ना सहाब की लेकिन इस अभिनेता ने अपने चड़ते करियर के दौर में एक ऐसी गलती की जिसकी गलती ने अमिता बच्चन को महनायक बना दिया और साथ में ये भी जानेंगे कि एक राजनितर ने विनोद खन्ना सहाब का जब अपमान किया तो विनोद खन्ना सहाब ने उसी राजनिता को चुनाओ में हरा कर कैसे अपने अपमान का बदला लिया और क्यों महेश भट पर ये आरोप लगता है कि विनोद खन्ना की मलाकात ओशो से करवा कर महेश भट ने विनोद खन्ना के स्टाडम को खत्म कर दिया और इस वीडियो में ये भी जानेंगे दोस्तों कि जब महेश भट उशो के आसरम से लोटे तो उन्होंने अपना ये अनुभाव साजा किया तो बने रहे हमारे साथ आज के इस दिल्चस्ट वीडियो में नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विजय पांडे और आप देख रहे हैं कोल्डिन मोमेंट्स वेट विजय पांडे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना खुले विनोद खन्ना का जन 6 अक्टूबर 1946 को पेशावर के एक व्यापारिक परिवार में हुआ था उनका परिवार बटवारे के बार 1947 में पेशावर से मुंबई आ गया था उनके पिता का नाम किशन चन खन्ना और मा का नाम कमला खन्ना था विनोद खन्ना सहब की स्कूली शिक्षा मुंबई ये उन दिल्ली से हुई और आगे की पढ़ाई नासिक के एक बॉडिंग स्कूल में हुई विनोद खन्ना सहब ने सिध्धहमन कॉलेज से वानित जी में स्तनातक में किया था विनूत खन्ना साहब ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत 1968 में की फिल्म मन के मीट से जिसमें उन्होंने एक खलनायक की भूमी का निभाए थी तब शायद खुद विनूत खन्ना साहब को भी ये पता नहीं होगा कि खलनायक के किरदार से शुरु हुआ उनका ये फिल्मी सफर उनके खुबसूरत परसनालिटी की वजह से नायक में तब्दील हो जाएगा और इसी क्रम में उन्होंने फिल्म आन मिलो सजना, अनूखी अदा, कुर्बानी, हेरा फेरी, अमर अकबर एंथनी, सप्तमी उजयते, दयावान, कच्चे धागे और चांदनी जैसी नजाने कितनी सफल फिल्मों में काम कर उन्होंने अपने अभिने का लुहा मनवाया दोस्तों विनोद खन्ना पर फिल्माया ये गाना ठके हारे मन में उत्साह और उमंग भर देता है और शायद यही उनकी जिन्दगी का भी फलसफा था मरने वाला कोई जिन्दगी चाहता तभी तो वह कभी रुके नहीं उनकी सबसे प्री साथी और फिल्मकार फिरोज खान हमेशा कहते थे कि मुझे अपनी हर फिल्म में विनोद ही चाहिए फिरोज खान की नजरों में विनोद खन्ना सहाब एक प्यारे इनसान होने के साथ साथ एक बहुत ही अनुशाशित अभिनेता भी थे दोस्तों असी के दशक की शुरुवात थी राजेश खन्ना का दौद जा चुका था धर्मेंद्र उम्र के धलान पर थे और वहीं जीतेंद्र पारिवारिक फिल्मों के डाइरे के भीतर सिमट रहे थे और उसी दौर में दूसरी तरफ विनोद खन्ना सहाब नए अस्टाड करना जाने कंटेंडर तू अमिता बच्चन तरफ नोबड़ी ऐल्स तो वाज़िए विनोद खन्ना की इतनी मांग थी कि उन्हें एक फिल्म के सबसे ज़्यादा पैसे मिल रहे थे और वहीं अमिता बच्चन पीथे जूट रहे थे जब उनका स्टाडम चरम पर पहुँच रहा था उसी बीच विनोद खन्ना सहाब का जुकाव आध्यात्म की तरफ हो गया वह ओशो रजनीज के शिश्य बन गए उन्होंने फिल्मे कर्मी छोड़ दी और दोस्तो 1982 से 86 के बीच विनोद खन्ना सहाब अमेरिका चले गए ओशो के आस्रम में जहाँ वो माली का काम करने लगे दोस्तो ये वो दौर था जब विनोद खन्ना के अमेरिका चले जाने से उनके लिए लिखे गए सारे रूल फिल्मों के अमिता बच्चन को मिलने लगे और दोस्तो यहीं से अमिता बच्चन की किसमत जमकुठी फिल्म इंडस्ट्री के जानकार बताते हैं कि विनोध खन्ना ने अगर अमेरिका का रुख नहीं किया होता तो आज जहां अमिताफ बच्चन खड़े हैं वहाँ विनोध खन्ना खड़े होते दोस्तों विनोध खन्ना दोस्तों के दोस्त भी थे और उनकी एक दोस्ती का नमूना ये भी था कि अमेरिका जाने से पहले विनोध खन्ना साहब ने अपने दोस्त के फिल्म कुर्बानी की थी विनोध खन्ना साहब ओशो के आस्रम से दुबारा कमबैक करने पर फिरोज खान के साथ 1988 में फिल्म दैयावान की फिरोज खान और विनोध खन्ना साहब की दोस्ती की शुरुवाद 1976 में फिल्म शंकर शंभू से शुरू हुई जो जीवन के अंतिम सांस तक चली और दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि इन दोनों दोस्तों की मौत भी एक ही तारीक 27 अप्रैल को हुई थी फिरोज खान के मृत्यू के ठीक आठ साल वाद विनोध खन्ना साहब ने भी 27 सप्रैल सन 2017 को इस दुनिया को अलविदा कह गए विनोध खन्ना साहब की मौत ने पूरी फिल्म इंड़स्ट्री को हिला कर रख दिया दोस्तों जब विनोध खन्ना साहब की मौत हुई तब जाने माने फिल्म निर्माता निर्दशक करन जोहर ने अपनी बहु प्रतिक्षित फिल्म बाहु बली 2 का प्रेमेर तक स्थागित कर दिया ये कहते हुए कि ऐसी स्क्रेन पर्सनालिटी अब शायद दुबारा देखने को ना मिले विनोध खन्ना साहब में एक सुपर स्टार का स्वैक था दोस्तों विनोध खन्ना साहब का जब निधन हुआ तो वो गुर्दासपुर के सांसत थे पंजाब में उनकी मौत की खबर ने हलचल मचा दी गुर्दासपुर के लोग रो पड़े क्योंकि विनोध खन्ना साहब सांसत के तौर पर केवल राजनित नहीं बलकि लोगों की दिल से सिवा भी की थी दोस्तो बहुत कम लोगों को यह जानकारी होगी कि विनोध खन्ना साहब अपने जमाने के हाइस पेड अक्टर थे दोस्तो आप में से बहुत कम लोगों को ये बात पता होगी कि अमिताप पच्चन की तरह विनोध खन्ना साहब को भी सिर्मा में लाने का श्रे सुनील दत्साहब को ही जाता है दत्साहब के छोटे भाई की फिल्म मन के मीच से उनका 1968 में फिल्म जगत में प्रिवेश हुआ दोस्तो विनोध खन्ना साहब के जीवन में निर्दिशक महिस भट का भी बहुत बड़ा रोल रहा है महिस भट के निर्दिशन में 1974 में बनी लहू के दो रंग और 1992 में फिल्म जुर्म में दोनों ने साथ काम किया विनोध खन्ना को ओशो से मिलवाने का श्रे भी महिस भट साहब को ही जाता है जब महिस भट रजनीश के आसरम गए तो विनोध खन्ना को भी साथ ले गए दोस्तो विनोध खन्ना का राजनिती में आना महज एक संयोग नहीं था नतीजा नहीं था उनकी राजनीती में आना एक दिल की कसक थी जिसे विनोध खन्ना साहब ने पूरा भी किया भगवान ने उनकी प्राथना सुन ली और फिल्मी परदे का यह चमकता सितारा भारती राजनीत में अपनी अलग चाप छोड़ गया दोस्तों गुर्दासपुर्व के पुर्व इंप्रूव्मेंट टस्ट के चेर्मेन नीरज मलोतरा ने दर्ट रिव्यून को दिये एक इंट्रिव्यू में बताया था कि कैसे रेलवे की एक अनकनफर्म टिकट में खन्ना साहब को राजनीत में आने के लिए मजबूर कर दिया 40 दिनों की शूटिंग के बाद जब अपनी पत्नी कविचा खन्ना के साथ मुंबई लोटने लगे तो उन्हें काफी परिशानियों का सामना करना पड़ा क्योंकि उनके पास ट्रेन का कंफर्म टिकट नहीं था दोस्तों उन दिनों पठान कोट से हवाई स्विधा उपलब्द नहीं थी मजबूरन रेल यात्रा ही एक विकल्ब था विनोद करना साहब को एक गुमान था कि वो इतने बड़े फिल्मिस टार है चीजें खुद बखुद मैनेज हो जाएंगी टिकट कंफर्म हो ही जाएगा पर दोस्तों ऐसा हो न सका क्योंकि विधी को कुछ और मन्जूर था दोस्तों संयोग ऐसा बना कि उसी ट्रेन में कॉंग्रिस नेता सुखबन स्कौर भिंदर जो उस समय केंद्रिय मंत्री थी वो भी सफर कर रही थी प्रोटोकॉल के मताबिक रेलवे के करमचारियों ने भिंदर मैडम के लिए कूपे का इंतजाम कर दिया विनोद खन्ना साहब ये सारी घटनाएं देख रहे थे अपनी यात्रा को सुखद बनाने की मंचा से विनोद खन्ना साहब मैडम के पास गए और उन्होंने उनसे एड़्जस्ट करने का रिक्वेस्ट किया पर मैडम ने उन्हें बेरुखी से इंकार कर दिया इसलिए विनोद खन्ना साहब को लगा कि मेरा अपमान हुआ है वो स्वैम को बहुत ही अपमानित महसूस करने लगे साथ ही उन्होंने ये प्रण लिया कि अब वो एक दिन मंत्री तो बन कर रहेंगे और दोस्तों बहुत जल्द ही उनके मन की ये कसक रंग लाई लगभक देड़ साल के बाद 1998 में भाजपा ने उन्हें पंजाब से लोगसभा का टिकट ओफर कर दिया पंजाब प्रेम के मारे विनोद खन्ना साहब ने चुनाव लड़ने की हामी भर दी भारती अजन्ता पार्टी ने गुर्दासपुड लोगसभा सीट से टिकट दे दिया इत्तिफाग देखिए दोस्तों की विनोद खन्ना साहब जिस सुखवन स्कौर के हाथों अपमानित होकर राचनीत में आने की कसम ले थी उसी सुखवन स्कौर को हरा कर उन्होंने अपमान का बदला ले लिया सन 2002 में जो विनोद खन्ना लोगसभा में अपना तीसरा टर्म पुरा कर रहे थे तो उन्हें परेटन राजमंत्री और बाद में विदेश राजमंत्री का सौभा के भी मिला उन्होंने बड़ी ही बेत्रकलुफी से पतरकारों को बताया कि राजनीत में वो नो सिखिये हैं इसलिए सारे आम और खास लोगों की सहायता से अपने शेत्र गुर्दासपुर की बेहतरी करना चाहते हैं दोस्तो विनोद खन्ना सहब की यही स्ट्रेट फॉरवर्ड बातें सच में बड़ी अपीलिंग थी दोस्तो विनोद खन्ना सहब में एक इनोसेंस का एप्रोच था जिसके सभी कायल हो गए थे बाद में भी उनकी बेलाग राजनीत उसी साफ सफाई से चलती रही और गुर्दाशपुर के विकास में उसी लगन से लगे रहे तब भी जब वह केंद्रियम मंत्री बने अभी हम विनोद खन्ना सहब की फिल्म सल्मान खान का दबंग वन और टू देखी रहे थे इसी बीच एक ख़वर आई विनोद खन्ना सहब हमारे बीच नहीं रहे हिंदी सिनमा के सिल्वर स्क्रीन पर विनोद खन्ना सहब जैसा दयावान दबंग की कमी हमेशा खलती रहेगी जिसने खलनाई की को भी नाइकों के बराबर कत दरसा दिया हिंदे सिनमा के इस सूपर स्टार को हमारा सलाम दोस्तों हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताईएगा अगर आप इसी वीडियो के माध्यम से हमारे इस चैनल से जुड़े हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले अगर आप अपनी फर्माईश या कोई राय देना चाहते हैं तो आप हमें मेल भी कर सकते हैं हमारा मेल आइडी है golden moments with vijjepandye at the rate of gmail.com अब अपने इस दोस्त और हूस्ट विजय पांडे को दीजे विदा अगले वीडियो में हम फिर हाजित होंगे हिंदी सिर्मा से जुड़े ऐसे ही कई नायाब किस्सों को लेकर तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद शुक्रिया